नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। बिहार में 2024 यानी अगले साल साल 2024 का Calender जारी कर दिया गया है। बिहार के तमाम स्कूल कॉलेजेस के लिए, तमाम यूनिवर्सिटीज यानी विश्वविद्यालय के लिए 2024 का Calender जारी कर दिया गया है। इन इस Calender में किस किस दिन छुट्टी दी गई है और किन किन छुट्टियों में कटौती बिहार सरकार की तरफ से की गई है, आपको हम बताते हैं। इससे पहले आपको बता दें कि खबर है बिहार सरकार की तरफ से, जहां साल 2024 के लिए छुट्टियों का Calender जारी कर दिया गया। आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं इस Calender की। बिहार के कॉलेजों की छुट्टी का Calender जारी हो गया है। राजभवन सचिवालय से 2024 का Calender जारी किया गया है। कॉलेजों में पिछले साल से तीन छुट्टियां कम रहेंगी। 2023 में कॉलेजों में बयानवे दिनों की छुट्टी थी, वहीं 2024 में वहीं 2024 में नवासी दिनों की छुट्टी होगी। दरअसल बिहार के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के आदेश पर राजभवन से विश्वविद्यालय और कॉलेजों में छुट्टियों के लिए साल 2024 का Calender जारी कर दिया गया है। मालूम हो कि 2024 के Calender के अनुसार छुट्टियों में कटौती की गई है। कई महापुरुषों की जयंती पर रहने वाली छुट्टियां रद्द कर दी गई है। 14 नवंबर को बाल दिवस यानी जवाहरलाल नेहरू की जयंती और 3 दिसंबर को होने वाली डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जयंती पर भी कॉलेज खुले रहेंगे। इसके अलावे 2024 में कर्पूरी ठाकुर, बिहार के पहले मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह और अनुग्रह नारायण सिंह की जयंती पर भी कॉलेज खुले रहेंगे। 2023 में इन महापुरुषों की जयंती पर छुट्टी दी गई थी। वहीं लोक नायक जयप्रकाश नारायण की जयंती की छुट्टी 11 अक्टूबर को दी गई है, लेकिन ये छुट्टी 10 अक्टूबर से 13 अक्टूबर तक दुर्गा पूजा की छुट्टी में शामिल है, जबकि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री की जयंती पर 2 अक्टूबर को कॉलेज बंद रहेंगे। राज्य के विश्वविद्यालय एवं महाविद्यालय की कल छुट्टी की हो गई है। इनमें 77 दिनों की अतिरिक्त छुट्टी और 12 रविवार शामिल है। 77 अतिरिक्त छुट्टी में 30 दिन गर्मी की छुट्टी होगी। इसके बाद लंबी छुट्टी 10 दिनों की दीपावली और छठ के लिए 31 अक्टूबर से 9 नवंबर तक रहेगी। क्रिसमस के लिए 24 दिसंबर से 31 दिसंबर तक 8 दिनों की छुट्टी रहेगी। इसके अलावा होली के लिए 24 से 27 मार्च और दुर्गा पूजा के लिए 10 से 13 अक्टूबर तक चार-चार दिनों की छुट्टी रहेगी। मुस्लिम के त्योहारों में ईद के लिए 11 और 12 अप्रैल, जबकि मुहर्रम के लिए 17 और 18 जून को दो-दो दिनों की छुट्टी रहेगी। तो देखिए, साल 2023 में जो Calender जारी किया गया था बिहार सरकार की तरफ से, उसमें 92 डेज यानी बयानवे दिन की छुट्टी दी गई थी। लेकिन इस बार यानी साल 2024 के लिए जो Calender राजभवन से जारी किया गया है, इस Calender में मात्र नवासी दिन की छुट्टी दी गई है, यानी 89 डेज की छुट्टी दी गई है। तो देखिए, तमाम छुट्टियों में कटौती भी की गई है और ये Calender जो है वो राजभवन से बिहार के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर ने जारी की है। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation।